नमस्ते दोस्तों मैं हूँ बुध्योषका सरे यानि कि आपका अपना दोस्त भीके दोस्तों शुरुवात करने से पहले ही मैं आपको बता दूं कि ये कोई टेक्नालोजी का चैनल बिल्कुल भी नहीं है लेकिन मेरे कुछ दोस्तों के रिक्वेस्ट पर मैं ये वीडियो इस सकता है किसी के पोईटरी हो सकते हैं कुछ भी हो सकता है लेकिन दिखत यह आती है कि यूट्यूब पर MP3 फॉर्मैट सपोर्ट नहीं करता है इसलिए हम लोग थोड़े से परिशान हो जाते हैं बहुत सारे अप्लिकेशन का सहरा लेते हैं जो लोग थोड़े से बंद दृष् करते हैं लेकिन हम लोग पूर्ण अतहद रिष्टिबाद है तिया टोटली ब्लाइंड जो लोग होते हैं वह इस तरह के क्या अप्लिकेशन को यूज नहीं कर पाते हैं अच्छी तरह से तो इसी के लिए लेकिन यह सारा का सारा काम जो होता है वह एक वेबसाइट के यूट्यूब पर कैसे अपलोड कर सकते हैं तो शुरुबात करता हूं मैं मैं फोन यूज कर रहा हूं मोटो जी 5S Plus और यो का अपडेट है मेरा तो शुरुबात करता हूं मैं सबसे पहले दोस्तों मैं क्रोम ब्राउजर ओपन करूंगा हां एक और भी चीज मैं यहां पर बताना भूल गया कि जिस इमेज को आपको अटैच करना है MP3 के साथ उसको आपको रीनेम करना होगा ताकि आपको ढूंडने में आसानी हो जाएगी और आपको एक अलग से फोल उसको मैं अपलोड करने जा रहा हूं यूट्यूब पे तो शुरुबात करता हूं मैं सबसे पहले मैं अब ब्राउजर खोलूंगा अब देखों क्रों पराम ब्राउजर में कौन सी एपसाइट ओपन होती ही मेरी तो मैं क्या करूंगा यहां से मोर अप्शन मी जांसा होँगा पर शmber वे और जीक्ले है जाओंगा ओके क्लोज किए हमेरे अकाउंट में जाओंगा और देखे दोस्तो इस पर ही जाना होता है हमें पर जाने के बाद में अगर हमारी वेबसाइट हमें नहीं मिलती है तो हमें इस पर जाकर के अभी न्यू टैब में आ गया हूँ अभी यहाँ पर तीन तरीके हैं या तो हम सर्च बाक्स में टाइप कर सकते हैं या वोई सर्च में टाइप कर सकते हैं या फिर उसके बाद ही तुरंत लेफ्ट और राइट स्वाइप करने के बाद हमारी सर्च हिस्ट्री भी हमें मिलती ह कि रिसेंटली हमने कितनी वेबसाइट को विजिट की है देखिए पहला है यहाँ पर हम लोग टाइप कर सकते हैं सब्सक्राइब कर रहा हूं और आगे पहली वेबसाइट मुझे मिल गई आगे भी वेबसाइट है अब बत्राइब जाओंगा क्योंकि मुझे इसी की ज़रुरत है अब जो बाकि की सारे टॉक्बैक जो बोलता है उस पर आप ध्यान मत दीजिए वेबसाइट की कुछ-कुछ पॉलिसी होती है उसके बारे में टॉक्बैक बोलता है हमें और यह सारी चीजे टॉक्बैक हमें बता देता है तो उसको आप ज्यादा ध्यान मत दीजिए आप अभी एक बटन को आपको डबल टैप करना है मैं आपको बताता हूं दॉक्टिया ने टॉक्टिया आपको डबल टैप करना है फिर से सुनिये इसको इसको एक बार बीटी एन गूगल सिग्नल डार्क वेब डार्क नॉर्मल वेब ठीक है इसको आपको डबल टैप करने इससे पहले वाला ऑप्शन देखो यह आपको बता रहा है कि नीचे दिये गए हुए क्लिक पर आप अगर डबल टैप करते हैं तो आपको आपका गूगल अकाउंट में आप एंटर हो जाएंगे यह बटन हमारा आगया इस पर हमें डबल टैप करना है अब जो है मेरे यहां पर गूगल अकाउंट पूछेगा जिससे मैंने अपना यूट्यूब अकाउंट भी लिंक किया हुआ है ठीक है अगर आपका दूसरा है तो फिर यूज अनदर अकाउंट पर आपको डबल टैप करना है ठीक है लेकि मेरा यही है तो में इस पर डबल टैप करूंगा भी वीडियो को जहां से सुनिए दोस्तों आपको एक बार समझ में आ जाएगी वैसे तो इतनी डिफिकल्ट है नहीं सारी चीजे बस एक बार समझने के देरी एक बार समझ में आ गए तो फिर आप लोग आराम से उसको कर सकते हैं ठीक है अब यह मेरा ओपन हो चुका है अब सब्सक्राइब करें अब जो है मैंने अलाओ कर लिया है अब जो है मैं अपने फाइल को सिलेट कर सकता हूं यहां यहां पर चूज फाइल नाम का उप्शन आएगा उस पर मुझे डबल टैप करना है देखिए पहले अपलोड फाइल आएगा बाद में चूज फाइल लाम का फोल्डर आएगा ठीक है दोस्तों इसा ही करना है दोनों बार इमेज अटाच करने के लिए आपको ऐसा करना है और और MP3 अटाइच करने के लिए भी आपको ऐसा ही करना है और सबसे पहले आपको इमेज को अटाइच करना है MP3 को बाद में अटाइच करना है ठीक है तो अब ये मेरा चूज फाइल बटन है उस पर मैं डबल टैप करूँगा जैसे मेरे डबल टैप दिया वैसे तीन आप्शन मेरे सामने और दिखाई दिये camera, camputer और camera camputer और files मैं जाना है कि कैमेरा में मेरे मिल्स कुछ नहीं है तो मुझे आभिएस करना है जैसे में घरूटर में में मीडिया करेंटर में हूं मैंनए इससे पहले वाला जो मीडियो था वह मेरा मीडिया कंवर्टर पे था वह जौक रहें इसके लिए तो मुझे और विकल्प मिलेंगे कि मुझे कहां से उसको फाइल को लेना है अधियो प्लस यह आपका इंटर्नल स्टोरेज का नाम है क्योंकि मैं फोन यूज करना हूं प्लस तो मोस्ट अफ दे टाइम हमारे डिवाइस का नाम ही वह ले लेता है तो आप लोग ने इस चीज को ध्यान रखना है तो यह मेरा इंटर्नल स्टोरेज में उस पर डबल टैप करूंगा जांब डाउंड फोल्डर में अब मेरे फॉल्डर मेरे फाइल का नाम है माई फोटो माई फोटो इमेज कँगा उस पर डबल टैप करके उसको सेलेक्ट करूंगा जिए ट। दूशेरें period तो सब्सक्राइब अभी अभी टोले अधिये आइब बश्य सेम प्रोंस को कंटीनीं कर वांगा फिर दूज फाइल में जाँआँगा उन नियुक्त नागर बड़ं की तुर। फाइल authority quality पिर शो रूट का इस्तिमाल करूंगा जो फाइब अब मेरे जो फाइल है वह साइवनारा रश्मी का गाना है वह वीडियोडर में जाओंगा अब जाओंगा टीक है वीडियोडर में घाइब आउ त इसे एंधर साहिनारा साहिनारा कवर सांग बाय रश्मी यह मुझे मिल गया है और मैं उसको टबल टैप करता हूं दोस्तों एक चीज यहाँ पर आपको बिल्बल मेंशन करता हूं कि जैसे हम लोग इमेज को और MP3 को अप्लोड करते हैं तो इमेज अप्लोडेट और MP3 नॉट अप्लोडेट ऐसे ही बोलता है 10-20 मिनिट के बाद MP3 को अप्लोड कर बोलता है लेकिन हमें घबराने की कोई बात नहीं है जब अप्लोड होती है तो MP3 अप्लोड होती ही है बस वह अनांस नहीं करता है को मैरे साथ भी ऐसा ही होने वाला है इस मेरे फोटो का नाम फाइल को नाम नहीं है माइफोटो.jpg उसका साइज बता दिया ठीक है तो ये हो गया आपका स्टेटस दोनों फाइल्स का अब हमें आगे चलके डिस्क्रिप्शन मिलेंगे दो डिस्क्रिप्शन मिलेंगे यहां से हम दोग डिलीट कर सकते हैं अबर हमें गलती से कोई दूसरी फाइल सेलेट की है तो अब मुझे एक मिनिठा अब मुझे यहां पर टाइटल अगर देना है तो मैं उसको छेड़ूंगा अगर नहीं देना है तो मैं कुछ भी नहीं करूंगा उसको मैं सीधा डिस्क्रिप्शन में जाओंगा ठीके अब मुझे जहां पर डिस्क्रिप्शन लिखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन लिखूंगा मैं आपको लिख के दिखा जी तो दोस्तो च्छमा चाहता हूँ मैंने बीच में इंटरप्ट किया था मैं फिर से को में पर जाता हूँ क्रोम में गया मुझे यहाँ पर देना है ठीक है मैंने टाइटल दिया था अब मुझे यहाँ पर दिस्क्रिप्शन देना है टीक है मैं टाइटल जेयर दैक कर देना इस O schieg और फाइल का नाम होता है वही टाइटल में आ जाता है आप उसको चेंज कर सकते हैं या उसी को continue रख सकते हैं तो मैंने चेंज नहीं किया अब मुझे यहां पर डिस्क्रिप्शन में देना है तो मैं आप लिखूंगा प्लीज सब्सक्राइब इस चैनल ठीक है प्लीज आगया है मरे सब्सक्राइब सब्सक्राइब भी आगया मैं चैनल चैनल भी आगया ठीक है प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल ओके यह है मेरा डिस्क्रिप्शन भी हो गया अब यहां पर आगे एक टैग भी देना होता हमें वो टैग के में किसी और दिन बात करेंगे हम लोग आज टैग का टॉपिक नहीं है अब इतना सब्सक्राइब के बाद दोस्तों सिर्फ हमें एक उप्शन करें डबल टैम करना है क्रिएट वीडियो ठीक है क्रिएट वीडियो बटन आ रहे हैं यहां यहां बोल रहा है जब इमेज और MP3 अप्लोड हो जाएगा पूरी तरह से तो आपको क्रिएट वीडियो का बटन मिल जाएगा यहां पर यहां पर यदि थोड़ा समय लगता है इमेज और MP3 को अप्लोड करते होने के लिए तो हमें क्रिएट वीडियो का बटन ना भी मिले तो इसमें चिंता करना की कोई बात नहीं कि यहां पर पूरी तरह से इमेज और MP3 कि तो हम लोग यहां पर सिर्फ क्रिएट वीडियो पर डबल टैप करते हैं देखिए हमने टा हमें इमेज और MP3 को अप्लोड किया है बाकि कुछ भी किया नहीं हमने तो यहां पर क्रिएट वीडियो पर डबल टैप करते हैं तो हमारी पूरी हो जाते हैं हमें एक दो मिनिट में रुखना पड़ेगा लेफ टो राइट स्वाइब करते रहना है हमें अजब तसली नहीं होती है हमें तो जैसे ही हो जाएगा वेसे देखा प्रोसेसिंग कम्प्लीट का मैसेज आ गया मुझे सब्सक्राइब करते हैं यहां पर पूछ रहा है कोई दूसरा भी वीडियो मुझे अप्लोड करना है अब तो मुझे नहीं करना है सब्सक्राइब करना जरूरी है थोड़ा सब्सक्राइब करने के लिए मैंने बटन को बोला यह उसी कॉम्प्लोग को करना होता है तो दोस्तों यह था मेरा वीडियो उम्मिद करता हूं कि आपको पसंद आया होगा अगर पसंद ना भी आए तो बताना क्या खामी रहेंगे क्या कमी रहें गई तो मैं फिर एक बार आपको याद दिला दूं और अधादू यह टेक्नोलोजी का वीडियो नहीं टेक्नोलोजी के चैनल नहीं है तो इस तरह के के वीडियो इस चैनल पर नहीं आएंगे बट क्यूंकि दोस्तों ने बहुत रिक्वेस्ट की थी इसके लिए मैंने यह वीडियो बनाया था सो थैंक्यू सो मच के अीडियोग के लिए सकते हैंТ-बटन अ-बटन